दोस्तों, यह मेरी बेटी है शफाः और नम सलमा है मैरी वही बेटी हो जिसे मैंने 4 साल पहले पार्क में खुद या था मेरी मॉम नहीं है मैं सलमा को नहीं दूगी इसे पाल पोस्ट के इतना बड़ा मैंने किया है चलो दोस्तों कार को चल के वाश करते है गुड मार निंग मैडम आप कईसी है मैं अगदम अची हूँ थैंक्यू गुड मर निंग मान कि वल्कम बामर जाया ask mरे दोग साथ राधी एकिन तो मेरे इडेंट कुमारे उसलगता है कि में तुमर्ला ऐसे बैसी हां कि जानती हो क्या नाम है तोasına मेरा नामिंज येकिन इस तुममНी बापा नहीं है मुद्साइओ मेरे मैं पार नहीं है मेरे कार को तुम कब से साफ कर रही हो? पिछले चार साल से तुम मेरी दोज की बेटी जैसी लग रही हो ज़रा नेकलेस देखूँ ये ये मेरी फ्रेंड की नेकलेस जैसा है तुम्हें किसने दिया था? बच्पन से है मेरे पास चलो सलमा लेट हो रहा है ये कुछ पैसे हैं आपस में बाट लेना तुम आपका बहुत बहुत शुक्रिया वेलकम बच्चो आँटी टॉय और कपड़े लाना मद भूलना हाँ हाँ जरूर मैं आओंगी तुम्हाई लिए कपड़े और खिलोने लिकर आओंगी ये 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 हूँ क्या तुम लोग यहां पर रोज गाड़िया साफ करते हैं चलो मैं अब जल्दी में हूँ चलती हूँ बाइ वो आँटी कितनी अची थी कितने सारे पैसे दिये हैं हाँ उन्होंने टॉइज और कपड़े लाने के लिए भी वही है लेट हो रहा है चलो गाड़ी साफ करने चलते हैं लड़किया लेट हो गई आज हम आ गए हैं लेट आए हो पैसे कहा है जल्दी बोलो ये लो आँटी 20, 40, 60 ओके बढ़िया सो सो जल्दी दो 10, 30, 30 फिर से 30 हैं तुम पर बस 30 ही हैं हर बार थोड़े पैसे लेकर आती हो आँटी ये खेल रही थी तो ये कारण है लो गजल और सल्मा कहा है वो अभी तक गाड़ी साफ कर रहे हैं ओके ओके काश वांटी रोला है हाँ आप कैसे है और शफा कैसी है? हलो गुड मॉर्निंग आप कैसे है? मैं अच्छी हूँ सोचो आज मैंने क्या देखा? क्या देखा? मैंने शफा को देखा जो तुमारी बेटी काफी सालों से गायब है पक्का? हाँ पक्का उसका नेकलेस भी ऐसा ही था तुमने कहा देखा उसे? आज सुबा कुछ लड़कें गाड़ियां साफ कर रही थी उन मेंसे एक लड़की बिल्कुछ शफा के जैसी थी तो मैंने उससे पूछे तुमारे मम्मी पापा कहा है? उसे उनके बारे में कुछ भी नहीं मालुम था वो सोसो नाम की एक औरत के साथ रहती है जिसका ख्याल रखती है उसने बताया कि घर वही है चल दी से मुझे ले चलो वही पे चलो हलो आजाओ अंदर आओ तैंक यू सुईटाइज आपको देखके खुशी हुई तैंक यू गिफ लेकर आई है अलो बॉड मॉर्णिंग यहां क्या काम है क्यों आई हो अज सल्मा ने सुबा मेरी गाड़ी साफ करी थी तो मैंने उससे वादा किया था कि खिलोने और कपड़े लेकर आऊंगी सल्मा मुझे पार्क में मिली थी पर सिर्फ चार साल की थी मैं उसे लेकर आई और मैंने उसे बच्ची की तरह बड़ा किया सल्मा मेरी बेटी है वो खो गई थी जब वो चार साल की थी मैंने उसे सब जगा ढूना वो कई नहीं मिली जब वो खोई दी तो उसकी गले में ऐसा ही नेकलेस था जो सलमा के पास है हाँ हाँ जैसा नेकलेस आपके पास है वैसा ही उसके पास है मेरी बेटी कहा है मुझे उसे देखना है जल्दी से दिखा दो वो गारी साफ कर रही लेकिन वो अब तुम्हारी बेटी नहीं मेरी है मैं शर्मा आनी चाहिए जल्दी बताओ कहा है वो मेरी बेटी ये लो आंडी शुपा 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 गिंती हूँ मैं तीस चालेज साट असी सौ अरे वाद तुमने तो बहुत पैसे कमाई है मेरी बेटी मेरी बेटी शुपा मेरे नाम सन्मा है नहीं तुम मेरी बेटी शुपा हो जब तुम चाड़ साल की थी तो पार्क में खो गई मेरी मा नहीं है नई तुम मेरी बेटी हो, याद करो देखो इस पिक्चर को देखो, हम साथ हैं हाँ आप मेरी मा हो हाँ तुम मेरी बेटी हो, देखो ये नेकलिस बिल्कुल मेरे जैसा है हाँ मा बेटी ठैंक गॉड मा आप मिल रही, मुझे तो यकीन नहीं हो रहा मैं तुम्हें सालों से ढून रही थी और आज तुम मुझे मिल गई मुझे तो यकीन ही नहीं हो रहा है मेरी प्यारी बेटी देखो मैं तुम्हारी लिए क्या-क्या लेकर आई हूं मेरी प्यारी बच्ची थैंक यू ममा मैं तुम्हें सल्मा को नहीं देने वाली हूँ क्योंकि मैंने इसे पालपोस के बड़ा किया है तुमने इसे बड़े करने में जो पैसे खर्च किये हैं वो मैं तुम्हें दे दूंगी दोगी तो हाँ दूंगी मैं बच्चे से बड़ा कंडे में एक लाग रुपे खर्च हो गए हैं ठीक है मैं तुम्हें शफा के बदले एक लाग रुपे दे रही हूँ ओके आंटे प्लीज शफा को लेके आती रहना हम इससे बहुत प्यार करते हैं परिशार मतो मैं शफा को रोज तुम्हारे पास लेकर आऊँगी ये शफा तुम सच में बहुत लगी हो तुम्हें भी मम्मी मिल जाएंगी हमें तुम्हारी याद आएगी शफा मुझे भी आएगी दोस्तों मैं शफा तुम्हें मिस करूँगी चलो रो मत ये लो गिफ्ट बच्चों थैंक यो वेलकाम शफ़ा डेली तुमसे मिलने आएगी वी लेव यू शफ़ा अई लेव यू टू दोस्तों अंटी आपने मुझे बढ़ा किया मैं आपको कभी नहीं मुझे यार आएगी मेरी बेटी तुम लगी हो तुमें मा मिल गई शफ़ा तुम सबको भी जल्दी मिल जाएगी हाँ जरूर चलो शफ़ा घर बाई लव यू बाई शफ़ा की याद आएगी वो तुम सबसे बेस्ट थी मेरे कबड़े बिलकुल भी अच्छे नहीं हैं मेरे कबड़े खराब है अच्छ कोड़ में उसके जैसे होती है हाँ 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 वो कितनी लगी है वो अपनी मर्जी से खेल सकती है घूम सकती है मैं तो यहाँ बैठी रहती हूँ चल भी नहीं सकती हाँ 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 वाँ तुमारी ड्रेस बहुत अच्छी है श्यूस भी अच्छे है यह नेकलेस भी कितना अच्छा है तुमारे बाल भी अच्छे है लगी हो काश मैं भी तुमारे जैसी होती थैंक यू वेलकाम बाइ बाइ उसके पास इतने अच्छे कपड़े और मेरे पास कुछ भी नहीं है उसके कपड़े अच्छे हैं वो अमीर है मैं गरीब हूँ मुझे उसके जैसा बनना है बनना है काश मैं ऐसी हो जाओं को लहां हा 돼 मैं खड़ी हो सकती हूँ चल सकती हूँ ये मेरे कपड़े अच्छे है हाँ मैं चली सब्सक्ती हाँ पुथ है चिब चली सब्सक्ता अच्छे कपड़ों का पाता हहा हू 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 लगता है अब कभी नहीं चल पाऊंगी मैंने क्यों विश मांगी मुझे ठीक करने के लिए थैंक यू गॉड वो केल रही है किती लगी है ये लड़की मेरे पुराना टाइम याद दिला रही है जब मैं बिमार हुआ करती थी सैड मत हो चलो चल कर खेलते हैं ओके मुझे मज़ा आया मुझे भी मुझे जूला जूला है ओके आओ मुझे जूला जूला हुआ थोड़ी हावा काने चलें हाँ बिल्कुल चलते हैं जो भी आपके पास है उसके लिए आपको खुश रहना चाहिए अपनी जिन्देगी से हमेशा प्यार करें आपको जो भी लाइफ में मिला है हमेशा उसके लिए थैंक्फुल रहें पता नहीं है जो भी आपके पास है गौड कब आप से वापस ले ले कभी भी अपनी लाइफ को दूसरों से कंपेर ना करें दूसरों के मदद करें और प्यार करें